मोधी सरकार के दूसरे कारेकाल का तीसरा आर्थिक सर्वेक्षन पेश कर दिया गया है ये रिपोर्ट देश की अर्थवेवस्था की वर्तमान इस्थिती और सरकार द्वारा उठाये गए कदमों से मिलने वाले परिणामों को दर्शाती है केंद्री वितमंत्री निर्मला सीतारमन एक फरवरी 2021 को संसर्वे बजट पेश करेंगी प्रतिवर्ष बजट से पहले आर्थिक सर्वेक्षन प्रस्तुत किया जाता है इस सर्वे की रिपोर्ट को भारत की मुख्य आर्थिक सलहकार के नेतरितों में एक टीम द्वारा तैयार किया जाता है सर्वेक्षन में कहा गया है कि चालू वित्वर्ष 2021 में जीडिपी माइनस 7.7 फीजदी होगी यानि इसमें 7.7 फीजदी की गिरावट आ सकती है वहीं आगामी वर्ष में देश के अर्थवेवस्ता में सुधार होगा यानि वित्वर्ष 2021 में 11 फीजदी की आपको बताते हैं कि आर्थिक सर्वेक्षन होता क्या है आर्थिक सर्वेक्षन पिछले एक साल के अर्थवेवस्ता के सिती पर एक विस्तृत रिपोर्ट होती है जिसमें अर्थवेवस्ता से संबंधित प्रमुक चुनोतियों और उनसे निपटने का जिक्र होता है आर्थ एक बार जब दस्तवेज तैयार हो जाता है तो उसे वित्त मंत्री द्वारा अनुमोदित किया जाता है पहला आर्थिक सरवेक्षन उनें सो 59 सिंख्यावन में पेश किया गया था बजट के समय हैं इस दस्तवेज को पेश किया जाता है 1964 से वित्त मंत्राले बजट से एक दिन पहले सर्वेक्षन जारी करता आ रहा है सवाल है कि आर्थिक सर्वेक्षन का महत्व क्या है तो आर्थिक सर्वेक्षन का महत्व यही है कि ये देश की आर्थिक स्थिति को बताता है आर्थिक सर्वेक्षन, पैसे की आपूर्ती, बुनियादी धाचा, क्रिशी और अध्योगिक उत्पादन, रोजगार, कीमत, निर्यात, आयात, विदेशी मुद्रा भंडार के साथ-साथ अन्य प्रासंगिक आर्थिक कारकों का विशलेशन करता है आपको बता दें कि ये दस्तावेज, सरकार का सबसे महतोपोन दस्तावेज होता है, जो अर्थ विवस्था की प्रमुख चिन्ताओं पर भी ध्यान के इंद्रिक करता है, आर्थिक सर्वेक्षन का डेटा और विशलेशन, आम तौर पर केंद्री बजट के लिए एक नीतिगत दृष्टिकोन प्रदान करता है, वीडियो डेस्क अमरुजाला.डाट कॉम अमरुजाला ग्रुप का मीडिया स्कूल, दा आरोहन मीडिया स्कूल, यानि टैम्स दे रहा है सुनेहरा मौका एक साल के डिजिटल कोर्स में सीखें पत्रुका दिता, कोर्स में सफल हुए छास्त्रों को मिलेगा प्लेस्मेंट अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें